तो यार काफी सारे स्टूडेंट्स के मन में ना ये सवाल तो जरूर होता है कि क्या हमें मॉड्यूल लेना चाहिए कि नहीं। एंड एक्चुअल में मेरे मन में भी ये सवाल रहता था पहले। एंड बहुत से लोग कहते हैं कि ले लेना चाहिए, कोई लोग कहते हैं कि नहीं लेना चाहिए, कोई कहता है एनसीईआरटी पे स्टिक रहो एक्सेट्रा एक्सेट्रा। देखो भाई एनसीईआरटी तो जरूरी है ऑफकोर्स, ठीक है, लेकिन तुम मुझे इसका जवाब दो कि अगर समझो तुमने दिन में एनसीईआरटी भी पूरा पढ़ लिया, साथ में तुमने क्वेश्चंस भी कर लिए, सारे डीपीपीज भी लगा लिए, उसके बाद अगर तुम्हारे पास टाइम बच रहा है तो क्या तुम एक्स्ट्रा क्वेश्चन सॉल्व नहीं करोगे? मतलब तुम ये सोचोगे कि नहीं मैंने डीपीपीज और क्लास के क्वेश्चन कर लिए, अब मैं नहीं कर रहा और कुछ। एंड I know कि मैक्सिमम लोगों के पास टाइम इसके अलावा नहीं बचता, लेकिन कुछ कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके पास टाइम बचता है, है ना। एंड समझो ये तो एक्स्ट्रा क्वेश्चन सॉल्व करने की बात हो गई, समझो कि जो तुम क्लास में पढ़ रहे हो उसके लिए तुम्हें थियरी रिवाइज करना है या फिर उसके लिए तुम्हें थियरी पढ़ना है, तो एनसीईआरटी से कई बार लोगों को उतना क्लियरली नहीं समझता, ये पर्सन टू पर्सन वेरी करता है, लेकिन कुछ कुछ लोग होते हैं जिन्हें नहीं समझता, तो उसके लिए भी मॉड्यूल्स अच्छे से काम आ जाता है। सेकंड थिंग, मॉड्यूल्स में क्वेश्चंस भी हो जाते हैं, तुम वहीं पे थियरी पढ़ के वहीं पे क्वेश्चन प्रैक्टिस भी कर लेते हो, तो ये सारे फायदे तो है मॉड्यूल्स के। नुकसान अगर देखोगे मॉड्यूल्स का तो एज सच कुछ नहीं है, लेकिन अगर आपके पास टाइम नहीं बच रहा है तो तुम मॉड्यूल्स ऑफकोर्स लोगे ही नहीं। लेकिन ये भी बात है कि ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम है, तो अगर वहां पे कोई बंदा टाइम बचा के मॉड्यूल्स भी सॉल्व कर ले रहा है, डीपीपी भी कर ले रहा है, क्लास के क्वेश्चंस भी कर ले रहा है, तो तुम उससे तो पीछे रह गए है ना। तो अब वो तुम्हारे पे भी डिपेंड करता है कि तुम्हारी स्पीड कितनी तुम बढ़ा रहे हो कितनी नहीं, क्योंकि इन दी एंड तुम्हें सामने वाले बंदे से ही कॉम्पीट करना पड़ेगा ना। तो ये एक रीजन होता है मॉड्यूल लेने का। एंड मेरी मैक्सिमम जनता को पता है कि मैं पीडब्ल्यू से अपनी प्रिपरेशन कर रहा हूँ, तो मैं मॉड्यूल्स भी ऑफकोर्स पीडब्ल्यू की ही लूंगा अगर मैं लेना चाहूंगा तो। एंड क्योंकि ये मेरा सेकंड ड्रॉप है तो मेरे को लेक्चर्स में उतने ज्यादा टाइम नहीं लगते, तो फिर मेरे पास थियरीज करने को थोड़ा बहुत टाइम बच जाता है जो कि मैं मॉड्यूल से अच्छे से कर सकता हूँ। इसीलिए मैंने भी सोचा कि क्यों ना मैं भी ले ही लूँ। एंड इसीलिए मैंने अपने मॉड्यूल्स मंगा लिए। कौन से मंगाया मैंने? पीडब्ल्यू के मंगाए, यकीन ड्रॉपर बैच की। अब भाई मैंने पीडब्ल्यू का क्यों मंगाया? Because of course मेरी मैक्सिमम जनता को पता है, एंड जो न्यू व्यूवर्स होंगे उन्हें बता दूं कि मैं पीडब्ल्यू के यकीन बैच से प्रिपेयर कर रहा हूं। तो मेरे लिए ये मॉड्यूल्स परफेक्ट होगा because जितना कंटेंट लेक्चर में पढ़ाया जाता है वो सब इसमें मेंशन्ड है ऑलरेडी। मतलब जितने भी लेक्चर्स में चीजें है ना इसके बाहर की है ही नहीं। तो समझो अगर तुम्हें लेक्चर रिवाइज भी करना है ना तो तुम इसका अगर थियरी पढ़ लोगे तो भी लेक्चर रिवाइज हो जाएगा। तो इसीलिए मैंने ये मॉड्यूल्स मंगा लिया। अभी मैं आप लोग को अच्छे से मॉड्यूल का पूरा रिव्यू दे देता हूँ कि ये मॉड्यूल एक्चुअल में क्या है, इसके अंदर का कंटेंट क्या है, इसके क्वेश्चंस कितने हैं, कैसे हैं, चैप्टर वाइज क्या क्या दिया है क्या नहीं, मैं सब बता देता हूँ आपको, ताकि अगर आप भी मॉड्यूल्स खरीदने में इंटरेस्टेड रहोगे तो इसके फीचर्स देख के ले सकते हो अगर अच्छा लगा तो। तो मैंने ये सारे मॉड्यूल्स मंगाए, मैं इसमें से आपको एक दो मॉड्यूल्स का दिखा देता हूँ खोल के कि इसके क्या क्या फीचर्स है, because सारे मॉड्यूल्स में सेम ही फीचर होते हैं। फिलहाल मैं केमिस्ट्री के लिए आपको बता देता हूँ कि क्या क्या है इस बुक में। तो एक्चुअली सीन ऐसा है कि ड्रॉपर्स के लिए तो तीन तीन मॉड्यूल्स है और एक एक आंसर बुकलेट है, जो जो इस मॉड्यूल में क्वेश्चन होते हैं ना उनके। तो जैसे मैं आपको एक चैप्टर खोल के दिखाऊँ अगर, तो यहाँ पे फर्स्ट पेज पे तो आप लोगों को सारा कंटेंट दिख जाएगा, इंडेक्स दिख जाएगा कि इस पेज नंबर पे ये है। सेकंड पेज पे बहुत ही मज़ेदार चीज़ है कि इसमें एक चैप्टर वाइज एनालिसिस दिख जाएगा कि भाई कौन से साल में कितने क्वेश्चंस आए थे इस पर्टिकुलर चैप्टर से। एंड यहाँ पे टॉपिक वाइज एनालिसिस दिख जाएगा कि किस टॉपिक से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आए किस ईयर में। जैसे कि आप लोग देख सकते हो मोल कॉन्सेप्ट वाले टॉपिक से छह क्वेश्चन आए हैं और बाकी इस टॉपिक से नाइन क्वेश्चन आ रखे हैं एंड इस टॉपिक से जीरो क्वेश्चन है। तो हमको आइडिया लग जाएगा कि किस टॉपिक पे सबसे ज्यादा फोकस करना है। वैसे पढ़ना तो सभी रहेगा, है ना। बाकी जो इसकी थियरी है ना, ये काफी ज्यादा कंसाइज वे में दे रखा है इन्होंने। लाइक चार पांच पेज में सारी थियरी भी दे दी है, साथ में बीच बीच में क्वेश्चंस भी दे रखे हैं, ताकि आप लोग थियरी के साथ साथ बीच बीच में भी क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहो। एंड वो भी अच्छा खासा फ्लो चार्ट्स में, टेबल्स में अच्छे खासी चीज़ें मेंशन कर रखी है। ऑल्सो मैं ये बुक ऑलमोस्ट एक हफ्ते से यूज़ कर रहा हूँ, तो इसमें ना ये सारी जो चीज़ें ना, train your brain and concept application, ये वाले जो क्वेश्चन है ये बहुत ज़्यादा हेल्प भी करते हैं। मतलब इससे ना कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर भी हो जाता है एंड स्ट्रॉन्ग भी हो जाता है। चलो वो सब तो चैप्टर के साथ थियरी होगी। अब एंड में ना चैप्टर के ये एक शॉर्ट नोट्स वाला पार्ट मेंशन रहता है, जहाँ पे ऑलमोस्ट एक से दो पेज में पूरा चैप्टर शॉर्ट फॉर्म में कवर कर लिया रहता है। तो अगर समझो आपके पास किसी चैप्टर का शॉर्ट नोट्स नहीं होगा तो यहाँ से भी तुम लोग रीड कर सकते हो अच्छे से। फिर शॉर्ट नोट्स के बाद ना आगे यहाँ पे सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स का टॉपिक आ जाता है, जहाँ पे क्वेश्चन के साथ आंसर आपको यहीं पे मिल गया। उसके बाद यहाँ पे टॉपिक वाइज एक्सरसाइज चालू हो जाएगा कि इसमें टॉपिक वाइज सारे क्वेश्चन सेग्रीगेटेड मिल जाएंगे आपको एंड अच्छे खासे नंबर ऑफ क्वेश्चन है, मतलब एक बार प्रैक्टिस करने बैठोगे तो बहुत अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी। जैसे कि मैंने आपको दिखाया फर्स्ट चैप्टर से टोटल 87 क्वेश्चन थे आपको टॉपिक वाइज। उसके बाद एक लर्निंग प्लस वाला एक्सरसाइज मिलेगा आपको, जिसमें थोड़े अच्छे कंसेप्ट वाले क्वेश्चन होते हैं एंड इस चैप्टर के लिए टोटल 30 क्वेश्चन है इसके। तो अगर एक बार तुम लर्निंग प्लस वाले क्वेश्चन करने बैठे ना तो आराम से एक बार में पूरे चैप्टर के कर सकते हो। उसके बाद फिर एक मल्टी कंसेप्ट वाला एक्सरसाइज आता है, जिसमें बहुत सारे कंसेप्ट मिला के एक क्वेश्चन बनाते हैं। तो इस पे भी अच्छा खासा आपको 10-15 क्वेश्चन मिल जाएगा। फिर आपको करेक्ट इनकरेक्ट एमसीक्यूज भी मिल जाएंगे, जो नीट में बहुत पूछते हैं आजकल। तो स्टेटमेंट बेस्ड भी आजकल नीट में बहुत पूछते हैं, ये भी मिल जाएगा अच्छे से। असर्शन रीजन भी मिल जाएगा अच्छे से। उसके बाद एंड में ना आपको एक पीवाईक्यू वाला सेक्शन मिल जाएगा, जहाँ पे पास्ट टेन ईयर्स के आपको हर चैप्टर में पीवाईक्यूज दिख जाएंगे एंड एंड में आपको एक आंसर की मिल रहा है। तो ये सारी चीज़ें हर चैप्टर में अवेलेबल है। तो चलो तुमने क्वेश्चन तो कर लिए, लेकिन बहुत बार होता ही है ना कि अपन क्वेश्चन तो कर लेते हैं लेकिन उसका आंसर ढूंढने के लिए इधर उधर गूगल पे जाना पड़ता है। फिर कई बार सही आंसर मिलता है, कई बार नहीं मिलता है, कई बार बहुत ज़्यादा ढूंढना पड़ता है। लेकिन इन मॉड्यूल्स के साथ खास बात यह है कि इसकी एक आंसर बुकलेट भी आपको साथ में मिल जाती है। जैसे कि मैं आपको एक एग्जाम्पल दिखाता हूँ। तो देखो ये रहा अपना केमिस्ट्री का सॉल्यूशन वाला बुकलेट, इसमें सारे मॉड्यूल के आंसर दे रखे हैं। तो मतलब ये चीज़ भी अच्छी है कि भाई तुमने क्वेश्चन सॉल्व कर लिया और उसका आंसर भी देख लिया, अगर जो नहीं आए और जो आगे रहेंगे वो भी तुम वेरीफाई कर सकते हो कि तुमने सही किया कि नहीं किया। तो ये सॉल्यूशन वाली चीज़ भी बहुत अच्छी है एंड इसके क्वेश्चंस के लेवल भी एकदम नीट बेस्ड यार। ऐसा नहीं है कि हर मॉड्यूल में क्या होता है ना कि बहुत ज़्यादा बाहर बाहर के क्वेश्चन दे देते हैं, इन मॉड्यूल्स में बाहर के क्वेश्चन नहीं है, एकदम ना के बराबर है, क्योंकि मैंने सॉल्व किया एक हफ्ते में, जानता हूँ।
तो ये अगर आप लेना चाहोगे, अगर आपके पास अच्छा खासा टाइम बच जाता है एंड अगर आपको एक्स्ट्रा प्रैक्टिस करनी है, आपको एक्स्ट्रा थियरी करना है, तो आप लोग ये मॉड्यूल बाय कर सकते हो। एंड ये मॉड्यूल आपको कहाँ पे मिलेगा, तो आप लोग पीडब्ल्यू स्टोर पे आराम से जाके सर्च कर सकते हो अपने जो भी बैच आपने लिया होगा उसके मॉड्यूल्स। एंड साथ में अगर तुम मेरा कोड भी यूज़ कर लोगे अंशु, तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो समझो तुम्हें एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल गया और मॉड्यूल्स भी मिल गई है ना। तो मॉड्यूल्स के लिए तो इतना ही था। आई होप कि आपको ये रिव्यू अच्छा लगा होगा। एंड ऐसा नहीं है कि मैंने चीज़ें कुछ भी इधर उधर की कह दी, बिकॉज जो भी मैंने आपको टॉपिक्स बताए वो सारे मैंने आपको बुक में दिखाए कि मल्टी कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन है, असर्शन रीजन वाले क्वेश्चन है, एंड मैंने उनका आपको सॉल्यूशन भी दिखा दिया। तो आप लोग इस पर आराम से ट्रस्ट तो कर ही सकते हो। एंड सेकेंड थिंग, ये लोगो देखिए तुम लोग ट्रस्ट कर लोगे, वो तो नो डाउट है ना। तो बस यही है, अगर आपको लेना होगा तो आप आराम से जाके पीडब्ल्यू स्टोर पे ले सकते हो मेरा कोड यूज़ करके। अगर तुम्हें डिस्काउंट चाहिए होगा तो, नहीं चाहिए होगा तो मत यूज़ करना। एनीवेज किसे नहीं चाहिए होता डिस्काउंट। मैं आगे अपने व्लॉग्स में भी ये मॉड्यूल यूज़ करते हुए दिखाऊंगा एंड वहाँ पे भी अपने रिव्यू शेयर करता रहूँगा। तो यार मॉड्यूल रिव्यू के लिए तो इतना ही था। अब बाकी तो आप पे है कि आपको मॉड्यूल लेना है कि नहीं लेना है। लेकिन देखो, नीट के लिए अपन जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ज़्यादा अच्छा है। एंड मॉड्यूल्स में जैसे कि मैंने आपको सारे फीचर्स दिखाई दिए कि क्वेश्चंस है एंड बाकी थियरीज है, तो वो सब आपके लेक्चर के टाइम पे भी हेल्प करेंगे एंड आफ्टर प्रैक्टिस के लिए भी हेल्प करेंगे। तो इसलिए मैंने मॉड्यूल लिया था। अगर आपको भी ये सारे फीचर्स यूज़ करने हैं तो आप अपने हिसाब से ले सकते हो। बाकी तो पीडब्ल्यू के और भी बुक्स अवेलेबल है क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए, अगर आप उसमें इंटरेस्टेड हो तो वो भी ले लेना, पीडब्ल्यू स्टोर पे जाके चेक कर लेना। एंड uh, मेरे कोड तो यूज़ करना भूलना ही मत, क्योंकि आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल ही रहा है ना। तो बस मेरा यही बोलना है कि लेक्चर्स के अलावा और डीपीपीस के अलावा अपन जितनी ज़्यादा एक्स्ट्रा क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे ना, उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा। एंड हर बैच के साथ अपना अपना एक मॉड्यूल का सेट अवेलेबल है, तो ये चीज़ सारे स्टूडेंट्स के लिए अच्छी हो जाएगी जो इलेवेंथ में, ट्वेल्थ में या फिर ड्रॉपर है, सबके लिए। बाकी तो मैं जाते जाते ये बोलूँगा कि आपको जो स्क्रीन पे वीडियोस दिख रहे हैं, अगर आपने ये अब तक नहीं देखा होगा तो याद से जाके देख लेना, बहुत ज़्यादा क्रेजी व्लॉग्स हैं एंड ऐसे और वीडियोस आते रहेंगे, इसके लिए सब्सक्राइब करके रखना। मिलते हैं अपन सीधा मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye.